नमस्कार, मैं हूँ Sourabh Bourasi. आप देख रहे हैं fish farming in low cost channel. Busy होने के कारण ज़्यादा वीडियो तो नहीं डाल पा रहा हूँ, पर फिर भी कुछ वीडियो डाल देता हूँ थोड़ा थोड़ा बना के। ये रूपचंदा फ़िश है जो कि ग्रोथ में दिखाने के लिए मैंने ये वीडियो बनाया है मेरे टैंक में। ये साठ दिन की इसकी एज हो चुकी है और साठवें दिन में आप देख सकते हैं ये किस तरीके से ऊपर से नीचे चौड़ी ज़्यादा हो गई है। लंबाई में भले ये धीमे बढ़ती है लेकिन चौड़ी हो जाती है पान के पत्ते की तरह। और फ़िश को फीडिंग करते हुए देख के आप समझ सकते हैं कि इसमें कितनी ज़्यादा एक्टिविटी करने की जो ग्रोथ और एनर्जी है वो कितना बढ़िया है, कितना स्पीड से वो यहाँ वहाँ भाग रही है। ये काफ़ी एक्टिव है। इसमें कुछ छोटे-छोटे बच्चे आपको दिखेंगे, वो गप्पी के ब्रीडिंग हुए हैं। ये, ये टैंक में ब्रीडिंग भी होती रहती है। बाकी रूपचंदा का जो परफॉर्मेंस है वो काफ़ी अच्छा मिला है मुझे, लेकिन अर्थ पॉन्ड में यही रहता तो शायद ये थोड़ा सा और ज़्यादा होता, बट बायोफ्लॉक टैंक में जगह कम होती है इसलिए थोड़ा अर्थ पॉन्ड से पीछे रहता है ये। अगले दो महीने में, दो से ढाई महीने या तीन महीने के आसपास में ये सेलेबल साइज़ हो जाएगा हमारे यहाँ के हिसाब से। हमारे यहाँ 400 ग्राम के ऊपर जो है रूपचंदा का सेलेबल साइज़ है। आप फिश की जो रंगत है वो अभी पानी के अंदर है फिर भी वो दिख रही है, और उसकी जो स्पीड है और चहलकदमी है वो आप देख के अंदाज़ा लगा सकते हैं वो कितनी स्वस्थ है। आगे भी इसी तरीके की वीडियो डालूँगा। अभी फ़िलहाल मैं इस वीडियो में इतना ही। नमस्कार, जय हिंद।